Glibs dot in में आपका स्वागत है। मैं हूं आरपी सिंह और आपको बड़ी खबर बता दें कि अभी प्रधानमंत्री की रैली में आ रही बस पर कुछ लोगों ने फायरिंग कर दी है, जिसमें तीन लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों को जोधपुर के एलजीआर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिनमें से एक की हालत गंभीर बताई जा रही है। वसुंधरा राजे सरकार ने प्रधानमंत्री की रैली में आने के लिए 33 जिलों से लाभार्थियों को बुलाने के लिए पाँच बसों को लगाया था, जिनसे ढाई लाख के लगभग लाभार्थियों को प्रधानमंत्री की सभा में पहुंचने के लिए बुलाया जाना था। इसके अलावा इनके ठहरने के लिए वहां के लॉजेज में तमाम अच्छी व्यवस्था की गई थी और उनकी तीमारदारी में प्रशासनिक अधिकारियों को लगाया गया था। लेकिन जोधपुर पहुंचते पहुंचते यह बस गैंगवार की शिकार हो गई, जिस पर पहले से घात लगाए हुए लोगों ने हमला कर दिया, जिसमें तीन लोग घायल बताए जाते हैं। हालांकि बस के चालक ने अदम्य साहस का परिचय देते हुए गाड़ी को वहां से किसी तरह निकाल लिया और इसके बाद घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। आपके ध्यान के लिए बता दें कि तीन दिन पहले जाटों और राजपूतों दोनों समुदाय के लोगों ने धमकी दी थी कि अगर उनकी मांगों को नहीं माना गया तो वह प्रधानमंत्री की रैली का विरोध करेंगे। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहें Glibs डॉट इन के साथ।
For more information, log on to www.glibs.in.